नमस्कार, मैं हूं अजय यादव और आप देख रहे हैं SPN9news। हाल ही में बीजेपी के पूर्व सांसद और साथ ही साथ बीजेपी के अब प्रवक्ता यानी कि स्पोक्स पर्सन Syed Shahnawaz Hussain ने एक Press Conference रखी। बीजेपी की ये Press Conference BJP के ही ऑफिस में दिल्ली में रखी गई थी। यहाँ पर shahnawaz hussain ने काफ़ी सारी बातचीत की और विपक्ष पर सीधे-सीधे उन्होंने निशाना साधा है। सुप्रीम कोर्ट से लेकर कई सारी बातें उन्होंने ऐसी बताई हैं जो आपको जरूर हैरान कर देंगी। आइए सुनाते हैं आपको उन्होंने क्या-क्या कहा।
बदरुद्दीन अजमल के बारे में सबको मालूम है कि उनकी सियासत एक ही बात पर चलती है कि वो घुसपैठियों को, बांग्लादेशी घुसपैठियों को शरण देते हैं, संरक्षण देते हैं, उनके पक्ष में आवाज उठाते हैं। उनकी पार्टी का नाम ही लोग बांग्लादेशी घुसपैठियों की एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर जानते हैं। आज जिस तरह की भाषा मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के बारे में तरह-तरह की बात बोली जाती है, लेकिन एक आजम खान है उत्तर प्रदेश के अंदर। मैं आजम खान से भी कहना चाहता हूं कि जरा जबान संभाल के, आपकी जबान बहुत लंबी है और कई बार उत्तर प्रदेश की जनता ने आपकी जबान की वजह से अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव को सबक सिखाया है। जिस तरह की भाषा उन्होंने बोली, पहले तो इस देश में सांप्रदायिक तनाव पैदा करना चाहते हैं आजम खान। अभी रामनवमी है, उसके अवसर पर हम एक दूसरे को बधाई देते हैं। मैंने खुद ट्वीट करके देशवासियों को रामनवमी की बधाई दी है और आजम खान बजरंग बली का नाम बजरंग अली कर रहे हैं, ये किस तरह की भाषा है? और दूसरी तरफ हजरत अली के नाम के आगे बजरंग अली कर रहे हैं। आज जमायतुल उलमा हिंद हो या दारुल उलूम देवबंद हो, ये हर विषय पर बोलते हैं। आजम खान ने जिस तरह से हिंदू और मुस्लिम धर्म दोनों का अपमान किया है, इसको लेकर वो खामोश क्यों हैं? ये मेरा उनसे सवाल है। भारतीय जनता पार्टी ये मानती है कि जितनी बौखलाहट वो दिखाएंगे हमारे विरोधी दल के नेता, जनता इसका जवाब देगी, क्योंकि प्रथम चरण में ही लोगों ने देख लिया है कि पूरे देश में मोदी मोदी हो रहा है। प्रथम चरण में ही देख लिया है कि अगर समाजवादियों का, बसपा का, कांग्रेस के टेबल पर कोई जा नहीं रहा है तो क्या हम पकड़ पकड़ के उसके टेबल पर भेजें लोगों को? उनके टेबल पर टेबल सुनसान दिखता है और बीजेपी के टेबल पर जनता की भीड़ दिखती है। वो लोग मान चुके हैं कि इस बार देश की जनता ने मन बना लिया है कि नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाएंगे और सब समाज का साथ हमें मिल रहा है। लेकिन मैं ये कांग्रेस पर आरोप लगाता हूं कि जितनी, जितने बयान आज भारतीय जनता पार्टी के नेता श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए और अमित शाह जी के लिए जितने बयान दिए जा रहे हैं वो सब राहुल गांधी जी के इशारे पे दिए जा रहे हैं और इसका जवाब वोट के जरिए इस देश की जनता देगी। कांग्रेस को कोई विषय नहीं मिलता, सुबह से शाम तक भ्रम पैदा करना, और जो भ्रम उन्होंने पैदा किया है, पहले अदालत की अवमानना की जिसके लिए मामला अब सब जुडिस है। हमारी पार्टी की प्रवक्ता वरिष्ठ वकील श्री मीनाक्षी, श्रीमती मीनाक्षी लेखी जी ने इसके लिए अवमानना उन्होंने जो राहुल गांधी जी ने की है, इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट गई हैं और हमें ज़रूर उम्मीद है कि हमें उस पर न्याय मिलेगा। और मैं मानता हूं कि अगर कांग्रेस को लगता है कि उसकी हार होने वाली है, उनके नोट पकड़े जा रहे हैं, कांग्रेस को ये दुश्वारी हो रही है कि मिस्टर टेन परसेंट अब मिस्टर ट्वेंटी परसेंट हो गए हैं। गरीबों, गरीबी और न्याय की बात करने वाली कांग्रेस आज गरीबों के बच्चों के पोषण के पैसे को लूटकर चुनाव में लगा देना चाहती है। वो पैसे पकड़े जा रहे हैं, तुगलक रोड कांड हो रहा है, तब भी कांग्रेस इसका जवाब नहीं देकर वो भ्रम पैदा करना चाह रही है। लेकिन इसका जवाब मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी इसका जवाब वोट के जरिए देश की जनता देगी, ऐसा हमारा विश्वास है। Thank you.
Kamlesh ji.
अभी तक कांग्रेस का कोई अनाउंसमेंट नहीं आया है। कांग्रेस हर चीज पर एक भ्रम पैदा करना चाहती है। वो मल्लापुरम से जाके लड़ लें कि जहां चुनाव हो गया है वहां से फिर से लड़ लें, कहां से लड़ें ये उनको तय करना है। भारतीय जनता पार्टी जब चुनाव के मैदान में जाती है तो ये सोच के नहीं जाती कि हमारे सामने कौन लड़ने वाला है। हमारे प्रधानमंत्री जी काशी से चुनाव लड़ रहे हैं और पिछली बार से भी ज्यादा मतों से वो वहां से जीतेंगे। ये सही है कि उनके विरोध में कोई उम्मीदवार नहीं मिल रहा, इसलिए तरह तरह का भ्रम कांग्रेस पैदा कर रही है।
सर, एक अखबार में छपा है, वो फ्रांस के अखबार में कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि प्रधानमंत्री मोदी ने।
फ्रांस की यात्रा की थी, इसके बाद अनिल अंबानी के जो कंपनी है उसके 144 यूरो जो बिलियन यूरो है उसको टैक्स को माफ कर दिया गया।
विषय की जानकारी नहीं है।
कांग्रेस का की आदत है, मैंने पहले कहा कि भ्रम पैदा करना, उनके भ्रम के पैदा करने वाले जो सवाल हैं उसका जवाब इस वोट के जरिए ही उनको मिल रहा है। भ्रम पैदा करना बंद करें, अवमानना का जो नोटिस आया उसकी जवाब की तैयारी करे कांग्रेस।
सर, ये श्रीनगर के डिप्टी मेयर हैं इमरान शेख, इन्होंने बयान दिया है कि मोदी ने जिस तरह से अपने नाम के आगे चौकीदार शब्द लगा लिया है, हम भी, हम लोग भी अपने नाम के आगे अब मुजाहिद लगाएँगे और उन्होंने युवाओं से अपील भी की है। डिप्टी मेयर हैं एक पद पर।
मुजाहिद क्या लगाना है, बुरहान वानी लगा लें अपने नाम के सामने, हाफिज सईद लगा लें, मसूद अजहर लगा लें, उनके नाम के साथ एक क्या लगाएँ, इसमें बीजेपी से परमिशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। मुजाहिदीन का मतलब क्या है, जैसे नाम लगाएँगे वैसे उनको तलाशना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि हमें मालूम है कि जिसने मुजाहिदीन अपने आप को मुजाहिद कहा, चाहे वो बुरहान वानी हो या बाकी कतार में जितने ऑल आउट में आउट हुए हैं लोग, अगर उस कतार में वो आना चाहते हैं नाम लगा के तो लगाएँ, फोटो पोस्ट करें, मुजाहिदीन लिखें, ए के फोर्टी सेवन के साथ फोटो खिंचवाएँ, फेसबुक पर पोस्ट करें, उसके बाद उनको तलाशा जाएगा। लगाने का शौक क्यों है? चौकीदार तो पूरा देश कहता है मैं हूँ चौकीदार, क्योंकि इस देश में देश की भी चौकीदारी है और हर क्षेत्र में चौकीदारी है। वो अपने नाम के साथ कुछ भी लगाना चाहें हम कैसे रोक सकते हैं? जिंदा रहते हुए शहीद लगा लें, हम कैसे रोक सकते हैं?
दिग्विजय सिंह ने सर भोपाल में एक राम मंदिर के लिए जमीन दान करने की बात की है, कांग्रेस की संस्था की जमीन है उसे दान करने की बात की है भोपाल में।
कहां पे राम मंदिर अयोध्या में बनेगा कि भोपाल में? ये दिग्विजय सिंह जी को क्या हो गया है? अभी से डर गए हैं। उन्हें मालूम है कि भोपाल में मुकाबला कड़ा होने वाला है और उनको कमलनाथ जी ने फंसा दिया है भोपाल भेजकर। अभी मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, मजार मजार घूम रहे हैं, अभी दान की बात करने लगे। इस उम्र में तो दान करना ही पड़ता है, कुछ न कुछ दान करें, लेकिन राम मंदिर तो अयोध्या में ही बनेगा, चाहे दिग्विजय सिंह जी और कांग्रेस कोई कोशिश कर ले।
सर, मायावती ने कहा है कि योगी को जवाब देते हुए कि अली और बजरंगबली के गठजोड़ से अब हमें सफलता मिलेगी। यहाँ से योगी को ना अली का वोट पड़ेगा और ना ही मेरी जाति से जुड़े।
बजरंग बली से वोट पड़ेगा।
देखिए, पहले भी वो सांप्रदायिक बयान दे चुकी है। ऐसे मायावती जी के बहुत से बयान हैं जो उत्तर प्रदेश के मुस्लिम समाज को भी याद है। पुराने बयानों को, हम लोगों के पुराने बयान को आप लोग दिखाते हैं, लेकिन मायावती जी ने जो बयान पहले दिए हैं, मेरा अनुरोध है कि उस बयान को भी दिखाया जाए जो उन्होंने मुस्लिम समाज के लिए दिए। इसलिए हमें मालूम है, पिछली बार तो सौ टिकट दिए थे उन्होंने, फिर भी कुछ नहीं मिला। और पिछली बार वो जीरो पर आउट हो गई थी, इस बार खाता भी खुलने की फिर से उम्मीद नहीं है। यानी हम अपना परफॉर्मेंस तिहत्तर से चौहत्तर करेंगे और बहन जी जीरो से माइनस जीरो में जाएंगी, इसलिए इस तरह का बयान दे रही है। और इस बयान पर देश के लोगों को, चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए कि इनका ये कहना कि अली और बजरंग बली, हर मजहब के लोग एक दूसरे के मजहब की इज्जत करते हैं, लेकिन योगी जी कुछ कह दें तो संज्ञान लिया जाएगा। और मायावती जी रोज इस तरह का बयान देकर ध्रुवीकरण करना चाह रही हैं। इसका मतलब यह है कि उनको वो वोट नहीं मिल रहा है। सीधे स्वीकार कर ले, जब सौ टिकट दिया तब नहीं मिला तो अब क्या खाक मिलेगा उनको वोट?
Shahnawaz जी, केंद्रीय मंत्री हैं स्मृति ईरानी जी, उन्होंने नामांकन दाखिल किया है, उनके डिग्री को लेकर विवाद है।
हाँ है।
कांग्रेस ने बाकायदा Press Conference की है और उनके सीरियल के जो पुराना सीरियल था उसके गाने में उनको जवाब दिया है। बीजेपी भी गाना गाकर या उसी फॉर्मेट में जवाब देगी उनको।
देखिए, कांग्रेस ने काफी आउटसोर्सिंग की है और काफी गाने वाले भी लोग उनके पास हैं। तो जो काम आप मुझे कहेंगे, मेरी जो आवाज है वो प्रवक्ता के लिए, वक्ता के लिए, देश भर में कंपेन के लिए तो सही है, लेकिन जितना अच्छा गाना एक कलाकार गा सकता है, हमारे यहाँ भी पार्टी में कई अच्छे कलाकार हैं जो पार्टी में हैं, लेकिन मैं मेरे से या मयूख जी से गाना कहेंगे गाने के लिए तो Press Conference से आप उठ के चले जाएंगे। अब कांग्रेस के प्रवक्ता को सीधा हमला करना चाहिए जैसे हम कह रहे हैं। अब गाना भी गा रहे तो थोड़े अच्छे सुर में होने चाहिए। जब गाना है कम से कम गाने को या सीरियल को अपमानित न करें। अगर स्मृति ईरानी जी जो भारत सरकार की मंत्री हैं, उनकी कदम रखते ही अमेठी के सांसद वायनाड चले गए, जहां मलप्पुरम डिस्ट्रिक्ट में मैं होके आया हूं। आप लोग गए हैं कि नहीं, लेकिन मैं उस डिस्ट्रिक्ट की तीन विधानसभा है, वहां मैं परसों ही था, कल लौटा हूं।
और वहां पर भी राहुल गांधी ये अच्छी स्थिति में नहीं है। मुझे लगता है प्रियंका जी को वहां भी जाके मेहनत करना पड़ेगा। पता नहीं वो जाने की योजना रखती हैं कि नहीं, लेकिन वहां भी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, आसान स्थिति नहीं है। इसलिए जितनी गालियां हैं, जितनी तोहमत है, जितना हेट्रेट है स्मृति ईरानी जी के खिलाफ कांग्रेस कर रही है, और इससे साफ जाहिर है कि अमेठी के अंदर इस बार कमल खिलने वाला है। लोगों ने मन बना लिया है, इसलिए कांग्रेस अभी से उसको गाना कहेंगे, गाना तो नहीं गाया, उसको कुछ लाइन को गुनगुनाया था जी जी, और बाद में जो है मातमी सॉन्ग गाना पड़ेगा क्योंकि कांग्रेस वहां पराजित होगी।
इमरान प्रतापगढ़ी मशहूर शायर हैं, उन्होंने कहा कि आप ठेकेदार हैं मुस्लिम वोट बैंकों के, अपने आप को ठेकेदार समझते हैं। दूसरा एक और है,
किसको? विजय?
नहीं आपको नहीं कहा, पार्टी को कहा उन्होंने। और दूसरा ये कि सवाल ये भी था कि कितने मुस्लिम लोगों को टिकट दिया है पार्टी ने इस बार?
देखिए, इमरान प्रतापगढ़ी की जो शायरी चलती है वो बिना बीजेपी का नाम लिए हुए उनकी दुकान नहीं चली। मुझे और नकवी साहब को अपने इशारे में जोड़े बिना, मेरे से पूछे बिना उनके इशारे नहीं बिकते। अब उनको बहुत भ्रम हो गया था, अभी अभी नया नए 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 हैं तो थोड़ी बहुत सीख रहे हैं, अभी इतने महत्वपूर्ण नहीं हुए कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता उन पर कोई उनके बयान को गंभीरता से ले ले। उनको कहिए कि वो कांग्रेस के किसी प्रवक्ता से ये सवाल उठवाएं, तब हम बयान देंगे। शायर होंगे, शायर होने के नाते वो जैसे शेर पर हैं, लेकिन इतना भी सुरूर नहीं आ गया कि अभी वो सवाल बीजेपी से पूछने लगे।
Shahnawaz जी, जलियांवाला बाग वाली श्रद्धांजलि सभा में राहुल गांधी भी शामिल हुए, लेकिन कांग्रेस पर जो आरोप है सिख दंगों के, लगता है क्या वो धुलेंगे उस आरोप?
नहीं, राहुल जी जलियांवाला बाग में आज श्रद्धांजलि देने गए। ऐसे कांग्रेस राहुल जी पंजाब बहुत अवॉइड करते हैं, क्योंकि पंजाब के सिख अभी तक वो कत्लेआम भूले नहीं हैं। जब बड़ा पेड़ गिरा था, धरती हिली थी, वो याद धरती की हिलने की थरथराहट जो है वो आज तक हवाओं में गूंज रही है। इसलिए वो वहां गए तो चुनाव के वक्त गए, चुनाव के वक्त में मंदिर भी जाते हैं, चुनाव के वक्त में जलियांवाला बाग भी जाते हैं। मुझे नहीं मालूम उससे पहले कितनी बार गए हैं, मैं तो दस बीस बार गया हूं, और जो भी इस मुल्क से मोहब्बत करने वाला व्यक्ति है, जब भी पंजाब हम जाते हैं तो ज़रूर जलियांवाला बाग जाते हैं। और ये सही है कि देखिए, आज हमारी सरकार केंद्र में है, हमारे प्रधानमंत्री का कितना प्रताप है, कितना प्रधानमंत्री और इस सरकार की बात है कि सौ साल बाद भी आखिर ब्रिटिश गवर्नमेंट को भारत के लोगों से माफी मांगनी पड़ी, क्योंकि जलियांवाला बाग में जो हरकत उन्होंने की थी वो 25 साल बाद भी मांग सकते थे, 60 साल बाद भी मांग सकते थे, 70 साल बाद भी मांग सकते थे। तो हमें इस बात का दुख तो है कि हमारे लोग उसमें मारे गए थे, लेकिन हमें इस बात की खुशी भी है कि आखिर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 2019 में उसके लिए माफी मांगी। ये भारत के लोग उस माफी को सुनकर बहुत सुकून महसूस करते हैं।